हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? साथ सभी का स्वागत है हमारे एक और नए वीडियो में। दोस्तों तो यार आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे कुछ नए अपडेट्स के बारे में जो कि रिसेंटली आया हुआ है इंडिया में और साथ ही साथ ग्लोबल में। दोस्तों तो सारा जितना भी अपडेट्स नया आया है, जैसे कि 12.5 हो गया है, 13 हो गया, सबके बारे में दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों बिना कुछ देरी ना करें वीडियो को जो शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले जो है न्यूज़ में आता है एंड्रॉइड 12 का इन्फॉर्मेशन। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एंड्रॉइड 12 और साथ ही साथ MIUI 13 का जो बीटा यूजर्स का जो अपडेट है वो फाइनली दो फ़ोन को मिलने लग गया है। आप यहाँ पे दोनों ही फ़ोन का नाम देख सकते हैं और साथ साथ जो है साइड में आपको इसका वर्जन नंबर भी देखने को मिलता है। और एक चीज़ तो श्योर है कि यार ये जो अपडेट है काफ़ी एक्साइटिंग वाला अपडेट होने वाला है। जैसे ही इसका टेस्टिंग कंप्लीट हो जाता है, अप्रॉक्सीमेट जो है मान के चलिए 15 से लेके एक महीने के अंदर अंदर जो है चांसेस बहुत ज़्यादा हाई है कि अगर आप जो रेडमी का नोट 10 यूज़ कर रहे हैं या फिर 10 प्रो यूज़ कर रहे हैं तो आपको यार ये जो दोनों अपडेट है इनमें से कोई एक देखने को मिल सकता है दोस्तों। क्योंकि यार आपको तो मालूम है अभी बीटा अपडेट, तो बीटा अपडेट से लेकर स्टेबल अपडेट का जो जर्नी है थोड़ा सा टाइम लगता है उसमें, क्योंकि उसमें काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आता है, बग्स आता है, तो उसे ठीक करना पड़ सकता है शामी को, तो उसके लिए थोड़ा बहुत डिले हो सकता है। लेकिन अप्रॉक्सीमेट मान के चलिए अगर आपके पास रेडमी का नोट 10 सीरीज के फोन्स है तो आपको काफ़ी जल्दी जो है MIUI 13 का जो अपडेट है वो मिलने वाला है दोस्तों एंड्रॉइड 12 के साथ। तो नेक्स्ट जो यहाँ पे हम लोग को दिख रहा है एक स्क्रीनशॉट जो कि यार रिसेंटली एक नया अपडेट आया है ग्लोबल में, उसी का है दोस्तों। आप यहाँ पे इसका वर्जन भी देख सकते हैं 12.5 पॉइंट यहाँ पे दिया हुआ है 6.0। तो ज़रूर से यार आप जो ये अपडेट देख सकते हैं कि आपके फ़ोन के लिए भी ये सेम अपडेट कुछ दिन बाद आ जाएगा, क्योंकि आपको मालूम ही है ग्लोबल में अपडेट आने के बाद जो है कुछ दिन बाद जो है सेम अपडेट इंडिया में भी पुश कर दिया जाता है दोस्तों। और फाइनली एम आई सीरीज़ के कुछ फ़ोन्स के बारे में बात करेंगे तो एम आई टेन अल्ट्रा को जो है रिसेंटली पब्लिक बीटा में MIUI 13 का जो अपडेट है वो देखने को मिल गया है। एम आई टेन प्रो को भी MIUI 13 का जो अपडेट है वो देखने को मिला है और दोनों ही फ़ोन्स में जो है ऑप्टिमाइज सिस्टम परफॉर्मेंस और साथ ही साथ सिस्टम का जो सिक्योरिटी है उसे इंक्रीज कर दिया गया है दोस्तों। और फाइनली दोस्तों तीसरा नंबर फोन है रेडमी का के थर्टी प्रो और इसे भी जो है 13 का अपडेट देखने को मिला है। तो बात करें यार इंडिया के फ़ोन्स को कब तक मिलेगा MIUI 13 का अपडेट, क्योंकि मेरे जो मैक्सिमम यूजर्स है, सब्सक्राइबर्स है, वो मैक्सिमम इंडियन ही फ़ोन्स यूज़ करते हैं। तो मान के चलिए दोस्तों फेब्रुआरी का महीना से जरूर से हम लोग को अच्छा अच्छा न्यूज़ मिलना चालू हो जाएगा MIUI 13 से रिलेटेड। और साथ ही साथ जैसे कि आपको मालूम है अभी भी कुछ ऐसे फ़ोन्स है जिसे जो 12.5 का अपडेट नहीं मिला है, पोको का M2 Pro हो गया, M3 हो गया और बाकी भी बहुत सारे फ़ोन्स है, रेडमी का 8 सीरीज़, 9 सीरीज़ और साथ ही साथ जो है 7 सीरीज़, इनको यार जैसे ही 12.5 का अपडेट मिलना कंप्लीट हो जाता है उसके बाद हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि MIUI 13 का जो अपडेट है इन सभी फ़ोन्स को देखने को मिल जाएगा दोस्तों। तो फिलहाल आज की वीडियो के लिए इतना ही था। कोई भी क्वेश्चन है क्वेरीज आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन का जो आइकन वो टर्न ऑन कर लीजिएगा लेटेस्ट अपडेट्स टाइम पे पाने के लिए दोस्तों। Bye bye and take care.